नमस्कार साथियों, मैं Kunal Sharma, team physics CLC Sikar से। अभी हम वीडियो सॉल्यूशन करते हैं कक्षा सात के फिजिक्स का DTSE एग्जाम जो HARYANA में कराया जा रहा है, HARYANA के डिस्ट्रिक्ट टैलेंट सर्च एग्जाम, उसके वीडियो सॉल्यूशन को शुरू करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करें। फर्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है, which of the following relation is correct, इनमें से सही रिलेशन कौन सा है। तो सही रिलेशन की पहचान करें। फर्स्ट क्वेश्चन अपन देखें तो अपने को दे रखा है गति का फॉर्मूला बता रखा है, तो अपन गति का फॉर्मूला जानते हैं, मोशन is equal to, ठीक है, अपने पास डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, डिस्टेंस बटा टाइम। तो सही इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ये इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है गति की मूल इकाई कौन है, which one is the basic unit of speed. तो बेसिक यूनिट कौन होती है आपके पास स्पीड की? मीटर पर सेकंड। स्पीड की मीटर पर सेकंड मूल यूनिट है, मीटर बटा सेकंड, ये इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर तीन, इसमें कह रहे हैं an erect and enlarged virtual image can be formed by, एक सीधा तथा वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है। बड़ा प्रतिबिंब बनाना है, आभासी होना चाहिए। तो अपने जानते हैं कि जो उत्तल दर्पण है वो छोटी इमेज क्रिएट कर रहा होता है, छोटा कर देता है इमेज को। तो इसका सही उत्तर आपके पास में होगा केवल अवतल दर्पण के द्वारा। इट इज करेक्ट आंसर, अवतल दर्पण के द्वारा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार, अगर ए बस ट्रेवल्स चौपन kilometre in 90 minutes, the speed of bus is, bus की स्पीड कितनी रहेगी? तो इसमें अपन निकाल सकते हैं स्पीड का फॉर्मूला क्या था, speed is equal to distance बटा टाइम। ओके, डिस्टेंस कितनी ट्रेवल कर रहा है वो चौपन किलोमीटर, जिसको मैं लिख सकता हूं चौपन into ten to the power three metre. Time कितना लग रहा है इसको 90 मिनट, तो इसका आंसर हो जाएगा 90 इंटू सिक्सटी सेकेंड। तो ये वैल्यू वैल्यू पुट कर दीजिए तो स्पीड अपने पास आएगी 54 इंटू थाउजेंड बटा ninety six, sorry ninety into sixty, zero से कैंसिल कर देते हैं, नाइन सिक्स में सिक्स काट देंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा टेन मीटर पर सेकेंड। ये इसका सही उत्तर है, ten metre per second. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं पांचवा नंबर। ये कह रहा है कि in making of high voltage battery, तो उच्च विभव बैटरी बनाने के लिए अपने किसको काम में लेते हैं? तो हाई वोल्टेज बनाना है इसको अपने को, तो हाई वोल्टेज बनाने के लिए आपके पास में अपन बैटरी काम में लेंगे जिसमें एक सेल का धनात्मक टर्मिनल अगले के ऋणात्मक से जुड़ा, मतलब सीरीज कॉम्बिनेशन में हो। तो अपना उत्तर इसका सही आ जाएगा, सीरीज कॉम्बिनेशन होना चाहिए। तो सीरीज कॉम्बिनेशन कौन शो कर रहा है यहाँ पे आपको? फर्स्ट ऑप्शन शो कर रहा है, तो ये सही उत्तर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं आपका, the path of light is, light का पाथ कैसा होता है? बहुत सिंपल सी है, प्रकाश एक सीधी रेखा में गमन करता है, light is always travel in a straight line, एक सीधी रेखा में गमन करेगा। तो सीधी रेखा का एग्जाम्पल है अपने पास always a straight line, option number एक इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। वेग की इकाई है, the unit of velocity. Unit of velocity क्या होगी आपके पास में? वेलोसिटी होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, डिस्टेंस की होती है मीटर, टाइम की होती है सेकंड, तो सही उत्तर आपका हो जाएगा मीटर पर सेकंड, ऑप्शन एक इसका सही आंसर रहेगा। Next question, focal length of convex mirror is 30 centimetre, then what will be the value of radius of curvature. Radius of curvature की वैल्यू क्या होगी? तो अपने पास में एक रिलेशन हमने पढ़ा है कि रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है वो डबल होती है फोकल लेंथ की। एफ की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको? 30 सेंटीमीटर दे रखी है, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 30 गुणा दो, 60 सेंटीमीटर। तो सही आंसर आपका ऑप्शन एक हो जाएगा, 60 centimetre is the correct answer for this question. Next आपका है the correct relation between electric potential, electric current and resistance is Ohm's law. Ohm's law कहता है कि the voltage is directly proportional to the current. तो अपने पास हम इसमें कहते हैं V is equal to I R, ठीक है, या V proportional to I, R constant था, सही रिलेशन हो गया, ऑप्शन नंबर दो आपका V is equal to I R, ये आपका इसका सही आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, दस नंबर पे। ये कह रहा है which of the following represents voltage. Voltage को कौन सी यहाँ पे फॉर्मूला रिप्रेजेंट कर रहा है? तो इसके लिए देखिए वोल्टेज का फॉर्मूला क्या होता है, हम कहते हैं voltage is equal to work बट्टे चार्ज। ओके, तो ऊपर तो अपने पास आ गया वर्क डन बटा इसके अंदर आपके पास में आएगा चार्ज। चार्ज का फॉर्मूला होता है, हमने अभी पढ़ा, I बराबर होता है Q बटा T के, तो Q is equal to किसके हो जाएगा, I into T के। I क्या है, करंट, T क्या है, टाइम, तो करंट इनटू टाइम। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कार्य बटा धारा गुणा समय, work done upon current into time, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन करते हैं। The if the potential is 220 volt and the current is 11 ampere, then the value of resistance is, resistance की वैल्यू क्या होगी? तो रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालनी है तो अपने फॉर्मूला पढ़ रखा है, अभी बड़ा ओम्स लॉ से I V is equal to I into R था, तो R is equal to कितना हो जाएगा, V बटे I। V कितना है 220, I कितना है 11, तो इसका आंसर आ जाएगा आपके पास में 20 ohm is the correct answer for this question. Okay, next 12 number question करते हैं। ये कह रहा है when a switch is in off position, switch off position में है, तो इनमें से सही रिलेशन कौन सा होगा, सही संबंध कौन सा है? स्विच बंद है तो इसका पहली बात परिपथ पूर्ण नहीं है। जैसे मैं इस परिपथ का निर्माण कर रहा हूं, यहाँ पर रेजिस्टेंस लगा रखा है, यहाँ मैंने बैटरी लगा रखी है माइनस की, इस तरह से परिपथ में करंट फ्लो नहीं हो रहा है, सर्किट क्लोज माना जाएगा। इसका मतलब पहला तो सही इसमें अपना हो गया, परिपथ आपके पास में खुला हुआ है, करंट फ्लो नहीं हो सकता। और दूसरी बात ये भी सही है, करंट फ्लो नहीं हो सकता। तो दो और तीन नंबर ऑप्शन दोनों इसके करेक्ट आंसर होंगे। ओके, अब अपन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर पे। ये कह रहे हैं an image formed by lens is erect, such an image could be formed by, किसी लेंस से प्राप्त प्रतिबिंब सीधा है तो वो किससे बना हुआ होगा, किस फॉर्मूले, किस लेंस को यूज करके बनाया है, प्रतिबिंब बड़ा बन रहा है। तो बड़ा प्रतिबिंब किस लेंस से बनता है, तो देखिए उत्तल लेंस से बनाते हैं तो वस्तु जो होती है वो प्रकाश किरणें किसी एक बिंदु पे केंद्रित हो जाती है, केंद्रित हो जाती है तो प्रतिबिंब कैसा बनेगा इसका अपने पास में छोटा। तो अवतल में लिखा हुआ है, अवतल दर्पण में क्या होता है कि अवतल लेंस कैसा होगा, ये आपका अवतल है, ये आपका उत्तल लेंस है। ओके, तो अवतल क्या करता है, प्रकाश किरणों फैलाता है, डाइवर्ज करता है। उत्तल क्या करता है, प्रकाश किरणों को इकट्ठा करता है, अभिसारी करता है, यानी कन्वर्ज करता है। तो जो कन्वर्ज करता है उसकी इमेज कन्वर्ज करेगा वो छोटी बनेगी, और डाइवर्ज करेगा वो बड़ी बनेगी। तो सही उत्तर इसका है अवतल लेंस बशर्ते प्रतिबिंब वस्तु से छोटा है। ठीक है, पर, प्रतिबिंब सीधा है पर छोटा है तो वो सीधा बन जाएगा अवतल लेंस से। ठीक है, इरेक्ट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
चौदह नंबर, इसमें कह रहे हैं if an object is placed at a distance of 0.5 metre in front of a plane mirror the distance between the object and the image formed by the mirror will be. एक वस्तु समतल दर्पण से 0.5 मीटर की दूरी पर रखी है तो दर्पण से बनने वाला प्रतिबिंब वस्तु की दूरी कितनी होगी। देखिए इसमें ये एक अपने पास में प्लेन मिरर है, ठीक है, इससे 0.5 मीटर की दूरी पे ऑब्जेक्ट को रखा गया है, तो ठीक इसके अंदर यहाँ पर इमेज फॉर्म होगी इसी डिस्टेंस के ऊपर 0.5 मीटर। तो इन दोनों के बीच की टोटल डिस्टेंस कितनी होगी, 0.5 plus 0.5 is equal to 1 metre. 1 metre इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The correct symbol of represent the speed of an object. Speed represent करनी है, बार बार अपन पढ़े हैं स्पीड रिप्रेजेंट कर रहे हैं, स्पीड होती है distance upon time, then metre per second is the correct answer for this question. Upon check कर लेते हैं किस ऑप्शन में दे रखा है। देखो ऑप्शन चार में दे रखा है मीटर पर सेकंड, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पांच मीटर पर सेकंड, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं सोलह number, which of the following can not be used for a measurement of time. Time measurement के लिए किसको काम में नहीं लेते हैं? तो देखिए इसमें टाइम मेजरमेंट आप करेंगे, समय नापेंगे, तो नापने के लिए अपने पास एक इंटरवल होना चाहिए। तो टपकता हुआ नल एक इंटरवल से टपकता है, इसको काम में ले सकते हैं, कितने सेकंड में बूंदे नीचे गिर रही है। साधारण दोलक सिंपल पेंडुलम, इसको भी कैलकुलेट कर सकते हैं कितनी देर वो दोलन कर रहा है। इसके बाद दिन के समय किसी वस्तु छाया, बिल्कुल बस सकते पुराने समय में छाया के आधार पर घड़ी का पता लगा लेते, टाइम मेजरमेंट कर लेते थे। तो अंतिम ऑप्शन बचता आंखों का टिमटिमाना, आंखें झपकाना, ब्लिंकिंग ऑफ आईज, इससे समय का मेजरमेंट करना पॉसिबल नहीं होता है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा चार नंबर सोलह नंबर क्वेश्चन का। Okay, thank you.
Hello everyone, myself Kavita Rajput, team CLC. Today we will discuss about DTSE Haryana paper. हमारा जो पार्ट रहेगा वो रहेगा केमिस्ट्री का पार्ट और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन से स्टार्ट होएगा। देखिए तो हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, तो आप लोग देख सकते हैं formula of copper sulphate is, यानी हमें यहाँ पे कॉपर सल्फेट का फॉर्मूला बताना है। देखिए कॉपर सल्फेट, तो अगर हम बात करें तो ये हमारे पास क्या हो गया कॉपर, और ये हो गया सल्फेट, यानी हो गया ये कॉपर सल्फेट का formula C U S O four. C U S O four है हमारे पास ऑप्शन नंबर फर्स्ट में, यानी बच्चों फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाता है बिल्कुल करेक्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। देखिएगा next question eighteenth number question, very interesting question है। The process of getting crystals of pure substance from their solution in, यानी किसी विलयन से शुद्ध पदार्थ के क्रिस्टल प्राप्त करने वाला प्रक्रम है। बच्चों हम सभी जानते हैं कि इस प्रक्रम, इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, क्रिस्टलाइजेशन, यानी फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट। नेक्स्ट ऑप्शन देखिएगा, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन है nineteen number question. 19 number question है formula of magnesium oxide is. बच्चों हम जानते हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है, MgO, यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सेकंड बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल आसान आसान से क्वेश्चंस थे। देखिए 20 नंबर क्वेश्चन, आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे इसका आंसर देना है। Dash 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 is used to neutralization of acidic nature of soil, यानी सोइल की जो एसिडिक नेचर है उसको अगर हम उदासीन करें तो किससे करेंगे। तो देखिए आपके पास ऑप्शन है calcium oxide, H N O three, H C L, H two S O four. बच्चों ये जो तीनों के तीनों हैं ये खुद क्या है, एसिड हैं, और एसिड कभी एसिड को न्यूट्रलाइज नहीं कर सकता, क्योंकि हमारे पास सोइल के अंदर क्या है, एसिड है, तो उसे न्यूट्रलाइज कौन करेगा, बेस। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, कैल्शियम ऑक्साइड। अब हम बात करते हैं 21 नंबर क्वेश्चन देखिएगा। 21 नंबर क्वेश्चन है ascorbic acid is present in, यानी एस्कॉर्बिक एसिड है जो इन ऑप्शंस में से किसमें प्रेजेंट होगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट है लेमन, तो बच्चों यही हमारा आंसर हो गया। हम जानते हैं कि लेमन के अंदर क्या होता है, एस्कॉर्बिक एसिड, और एस्कॉर्बिक एसिड क्या होता है बच्चों, विटामिन सी से कोरिलेट करने वाला। तो सीधा सा आंसर क्या चला गया हमारे पास, फर्स्ट ऑप्शन लेमन। लेमन में क्या होता है, एस्कॉर्बिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 22 number question, which of following acid is present in tomato. Very interesting question है बच्चों, टोमेटो में कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है, तो ध्यान रखना टोमेटो में बच्चों ऑक्सैलिक एसिड प्रेजेंट होता है। क्या होता है, ऑक्सैलिक एसिड प्रेजेंट होता है। ये सारे जो एसिड होंगे वो टोमेटो में प्रेजेंट नहीं होंगे। आ, ये हमारे पास देखिए लैक्टिक एसिड है, ये किस में होगा, किस में होगा बच्चों, दही यानी कर्ड में होगा। टार्ट्रिक एसिड किस में होगा, इमली में होगा। और फॉर्मिक एसिड हम बात करें तो अंट में यानी चींटी में होगा। लेकिन जो ऑक्सैलिक एसिड होता है वो किस में होता है बच्चों, टोमेटो में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 23 number question, which of the following is a natural indicator. यानी आपको बताना है कि जो ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं उनमें से कौन सा नेचुरल इंडिकेटर है। देखिए बच्चों अगर मैं बात करूं टर्मेरिक, तो बच्चों आप जानते हैं टर्मेरिक तो क्या होता है, नेचुरल इंडिकेटर होता है। China rose very very important बच्चों, भूलना नहीं है, चाइना रोज भी क्या होता है, नेचुरल इंडिकेटर होता है। फिर देखिए litmus, very very important, litmus भी क्या होता है बच्चों, यहाँ पे नेचुरल इंडिकेटर, यानी तीनों के तीनों ही क्या हो गए, नेचुरल इंडिकेटर, यानी यहाँ पे ऑल ऑफ these यानी उपरोक्त सभी क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा बच्चों, twenty fourth number question, generally substance like these which are bitter in taste, यानी स्वाद में जो कड़वे होते हैं, and feel soapy on touching, और छूने पर साबुनी लगते हैं, known as, क्या कहलाते बच्चों? जो स्वाद में कड़वे होते हैं, बीटर होते हैं और टच करने पे सोपी फील होते हैं, उन्हें हम बेस कहते हैं बच्चों। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, twenty fifth number question, the mass composition of water is, यानी वाटर में आप लोगों को मास कंपोजिशन देखना है। सबसे पहले वाटर का फॉर्मूला लिखिएगा। फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, एच टू ओ होता है। देखिए अब अपने को देखना है मास कंपोजिशन, तो मैं यहाँ हाइड्रोजन रेशियो ऑक्सीजन की बात कर लूँ, ठीक है। हाइड्रोजन का मास देखिए, एक हाइड्रोजन का वन, टू हाइड्रोजन का टू, तो इसका मास हो गया टू। अगर मैं बात करूँ ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन का मास कितना हो जाएगा, सिक्सटीन, तो ये मैंने लिख लिया बच्चों सिक्सटीन। अगर हम इन्हें कट करें तो देखिए ये टू से कट गया तो यहाँ पे बचा वन, ये टू से गया तो यहाँ पे क्या बचा एट, तो वन रेशियो एट आया। और किसका है ये, हाइड्रोजन का, तो आपको वन लिखना है, ऑक्सीजन का क्या लिखना है एट, तो वन रेशियो एट, तो वन रेशियो एट देखिए कहाँ ऑप्शन में है, ये नहीं है, वन रेशियो टू है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। देखिए ये रहा one ratio eight ratio of hydrogen and oxygen respectively, यानी यहाँ पे आप लोगों को बिल्कुल इसी ऑर्डर में आंसर देना है। हाइड्रोजन का वन, ऑक्सीजन का एट, तो क्या हो जाएगा one ratio eight ratio of hydrogen and oxygen respectively, यानी थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, twenty six number question, water is found at, sorry water is found in at room temperature is, यानी कमरे के ताप पर जल पाया जाता है। बच्चों यहाँ पे देखिएगा रूम टेम्परेचर लिखा हुआ है, तो वाटर हमेशा एक रूम टेम्परेचर की बात करें तो क्या होगा, लिक्विड फॉर्म में होगा, यानी द्रव अवस्था में होगा, यानी सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, twenty seventh number question, a chemical reaction in which heat is evolved. बच्चों जहां हीट अगर बाहर निकलती है, हीट अगर इवॉल्व होती है, तो ऐसी रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं इन्हें, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, यानी यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, twenty eighth number question, acid plus base, इससे क्या फॉर्म होएगा, देखिए साल्ट एंड वाटर, ठीक है, ये तो दिया हुआ क्वेश्चन में। Which of the following statement is correct, आपको इस रिएक्शन को देख के इन स्टेटमेंट को बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट है। देखिएगा first statement, it is a neutralization reaction, हाँ एसिड प्लस बेस क्या होता है, सॉल्ट एंड वाटर, क्या है ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, यानी ये क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। It is a oxidation reaction, no, ये क्या हो जाएगा रॉन्ग। बोथ वन एंड टू नहीं, नन ऑफ दिस नहीं, हमारा आंसर आ गया था फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, it is a neutralization reaction. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखिएगा बच्चों। देखिए आप लोगों को यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, dash turns blue litmus red. देखिएगा बच्चों, अगर आपके पास लिटमस पेपर है जो ब्लू है अगर वो कन्वर्ट हो रहा है रेड में, इसका मतलब आपने जो सॉल्यूशन लिया है ना वो कैसा होगा बच्चों, एसिडिक नेचर का होगा। कैसा होगा? एसिडिक नेचर का, जो इस ब्लू लिटमस को किसमें कन्वर्ट कर देता है, रेड में। यानी यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, 30 number question, Eri is a type of. बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है कि एराई एक प्रकार है, जानते हैं हम किससे कोरिलेट करता है ये, सिल्क से। तो eri is a type of silk, यानी 30 में फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, फॉर्मूला ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड। बच्चों ध्यान रखना, formula of sulphuric acid, sulphuric acid का बच्चों फॉर्मूला होता है एच टू एस ओ फोर, यानी यहाँ पे एच टू एस ओ फोर कहाँ दिख रहा है हमें, सेकंड ऑप्शन में दिख रहा है, तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट। बहुत इजी सा क्वेश्चन था। देखिए 32 नंबर क्वेश्चन, 32 नंबर क्वेश्चन है फॉर्मूला ऑफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड। बच्चों हाइड्रोक्लोरिक एसिड का फॉर्मूला अपने को देखना है, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का फॉर्मूला होता है बच्चों एच सी एल। क्या होता है, एच सी एल। कौन से ऑप्शन में है, फर्स्ट ऑप्शन में, यानी आप लोगों को 32 का आंसर भी मिल गया, 32 का आंसर हो गया first option H C L. Last question देखिएगा बच्चों, 33 number question, dash is known as ascorbic acid which is present in citrus fruit. यानी आप लोगों को बताना है कि इनमें से कौन सा एक है जो एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से भी जाना जाता है। देखिए क्या विटामिन डी होता है? नहीं। क्या विटामिन ए होता है? नहीं। क्या विटामिन के होता है? नहीं। क्या होता है बच्चों? विटामिन सी होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं। यानी यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट। I hope आप लोगों को सारे के सारे जो सॉल्यूशंस हैं वो समझ आ गए होंगे। Thank you for watching. जय CLC.
Hello students, here we will discuss about the solutions of HR DTSE for class 7th science वाले पार्ट की हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, जहाँ बायोलॉजी के जो क्वेश्चंस हैं ये आपके क्वेश्चन नंबर 34 से यहाँ स्टार्ट हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 34 हम डिस्कस करते हैं सबसे पहले। यहाँ देखिए, which cells surrounds the stomatal pore. यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया है ये पूछा गया है कि स्टोमेटल जो पोर है यानी स्टोमेटा का स्ट्रक्चर आपने देखा होगा, ऐसी दो सेल्स सेल्स यहाँ मिलती है जो बीन शेप्ड सेल्स होती हैं, इनके बीच में आपको यहाँ स्टोमेटल पोर मिल जाता है। This is the stomatal pore, okay. और ये जो दो सेल्स हैं ये इसको चारों तरफ से घेरती हैं, तो these cells are guard cells. ये जो सेल्स हैं इनको हम बोलते हैं गार्ड सेल्स। तो यहाँ पर जो आपका आंसर होगा ये गार्ड सेल्स होगा जो स्टोमेटल पोर को चारों तरफ से घेरती हैं, ठीक है, जो रंध्र छिद्र को घेरती हैं। ये हो गई आपकी guard cells, option number first द्वार कोशिकाएं, फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए moving on to the next question, question number 35। यहाँ एक रिएक्शन आपके सामने दी गई है, that is carbon dioxide plus water in the presence of sunlight and chlorophyll converts into carbohydrates and oxygen. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक प्रोसेस है जिस प्रोसेस से प्लांट्स जो हैं अपने फूड को प्रिपेयर यहाँ पर कर रहे हैं, जहाँ कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को यूज किया जा रहा है। प्रेजेंस है यहाँ सनलाइट की और क्लोरोफिल की, और कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन यहाँ पर प्रोड्यूस की जा रही है। ठीक है, तो ये प्रोसेस जो हो गया ये हो गया प्रकाश संश्लेषण का, फोटोसिंथेसिस का, जहाँ प्लांट्स अपना फूड जो है सिंथेसाइज कर रहे हैं। तो इसको देखकर आप डायरेक्ट यहाँ पर आंसर मार्क कर सकते हैं कि ये क्या प्रोसेस आपके सामने चल रहा है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Okay, now next question, question number 36। यहाँ पर देखिए दो कॉलम्स यहाँ पर दिए हुए हैं, find out the incorrect match. एक इनकरेक्ट मैच आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है, किस किस के बीच में, कॉलम वन और कॉलम टू के बीच में। ठीक है, तो आप देखिए यहाँ पर इंसेक्टिवरस प्लांट दिया हुआ है, तो पिचर प्लांट उसका एक सही यहाँ पर मेल हो सकता है। कीट भक्षी पादप कौन से हैं, घटपर्णी या पिचर पादप। ठीक है, इसके बाद आप देख सकते हैं सेप्रोट्रॉप्स, तो सेप्रोट्रॉप्स में फंजाई, ओके हमारे पास ऑप्शन सही है ये। मृतपोषी में कवक जो है इनका नाम आ जाता है। ठीक है, इसके बाद पैरासाइट, पैरासाइट में नाम दिया हुआ है यहाँ पर लाइकेन्स का, तो ये यहाँ पर एक गलत ऑप्शन आपको ये नजर आएगा, एक गलत यहाँ पर जो मैच है ये नजर आएगा आपको, क्योंकि ऑटोट्रॉप्स ग्रीन प्लांट्स ये बिल्कुल सही मैच है। ग्रीन प्लांट्स क्या होते हैं, ऑटोट्रॉप्स होते हैं, बट लाइकेन्स जो है, लाइकेन की अगर आप बात करेंगे तो लाइकेन यहाँ पर सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का एक एग्जाम्पल है आपके सामने, ये ये है एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का एग्जाम्पल। ठीक है, तो यहाँ पर जो पैरासाइटिक नेचर जो लाइकेन की बताई गई है ये बिल्कुल गलत है, परजीवी जो है यहाँ लाइकेन नहीं आएगा। तो ये वाला ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन आपको यहाँ पर मार्क कर देना है, थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम आगे क्वेश्चन देखते हैं थर्टी सेवन। थर्टी सेवन्थ में आप देखिए which chemical is used for starch test. Starch test के लिए कौन सा केमिकल यहाँ पर आपके लिए यूज होगा। तो स्टार्च टेस्ट की हम बात करें या स्टार्च परीक्षण की हम बात करें तो यहाँ पर देखिए स्टार्च में मैंने बताया था आपको, आपने स्टडी किया होगा कि जो आयोडीन सॉल्यूशन है, आयोडीन सॉल्यूशन स्टार्च के लिए यहाँ पर यूज किया जाता है, स्टार्च को इससे चेक किया जाता है और इसमें यहाँ पर आपको क्या नजर आएगा, यहाँ एक ब्लू ब्लैक कलर का सॉल्यूशन आपको यहाँ पर नजर आएगा। ऐसा टेस्ट हम यहाँ पर कंडक्ट करवाते हैं स्टार्च के लिए, जहां पर यूज किया जाता है आयोडीन का सॉल्यूशन। तो आयोडीन का सॉल्यूशन यहाँ पर आ जाता है आपके पास सेकंड ऑप्शन में। तो सेकंड ऑप्शन में आयोडीन सॉल्यूशन, सेकंड ऑप्शन यहाँ पर इसको आप मार्क कर देंगे, सेकंड ऑप्शन जो आएगा आपका ये सही इसका आंसर हो जाएगा। ओके, इसके बाद देखिए अगले क्वेश्चन में अगर हम देखें क्वेश्चन नंबर 38, तो यहाँ पर देखिए which of the following is not digested by humans. Humans में किस चीज का डाइजेशन नहीं होता है, ये आपको इसमें से पहचानना है कि मानव शरीर में किसका पाचन नहीं होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं ऑप्शंस आपके जो हैं वो है glucose, fats, proteins and cellulose. तो ग्लूकोज, प्रोटीन और वसा ये तो डाइजेस्ट होते ही हैं, हमारी बॉडी में काम आते हैं, ठीक है। लेकिन जो सेल्यूलोज है, लास्ट ऑप्शन है सेल्यूलोज, हमारी बॉडी में डाइजेस्ट नहीं होते हैं, सेल्यूलोज को हम यूज नहीं करते हैं। ये रूमिनेंट एनिमल्स वाला एक एग्जाम्पल आपको यहाँ देखकर ये समझ जाना है कि सेलुलोज वाला जो ऑप्शन है ये यहाँ पर थोड़ा सा ऑड आपको लगेगा, तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। ओके, इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, यहाँ पर आपके पास सवाल दिया हुआ है how many premolars are found in human mouth. तो आप जानते हैं इसका जो फॉर्मूला है टू वन टू थ्री वाला, इसके अंदर आप जानते हैं जो टू है ये हमारे पास प्रीमोलर्स हैं। प्रीमोलर्स जो एक हाफ अपर जॉ या हाफ लोअर जॉ की जब हम बात करते हैं तो इसका नंबर हम दो बताते हैं। तो पूरे जॉ की बात करेंगे तो ये हो जाएंगे हमारे पास टू प्लस टू, या ये हो जाएंगे हमारे पास फोर, ठीक है। तो एक जॉ के अंदर ये हमारे पास हो गए फोर, तो पूरे माउथ की अगर हम बात करेंगे अपर जॉ और लोअर जॉ की, तो हमारे पास ऑप्शन क्या आएगा, ऑप्शन आ जाएगा हमारे पास एट, जो इसका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। प्रीमोलर्स कितने होंगे यहाँ पर, थर्ड ऑप्शन एट। इसके बाद देखिए अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी। तो फोर्टी में देखिए which one of the following is incorrect, इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है, कौन सा गलत है, ये आपको चूज कर लेना है। तो saliva converts the starch into simple carbohydrates, तो यहाँ सलाइवा जो है, सलाइवा वाला जो ऑप्शन है ये स्टार्च के लिए बिल्कुल सही है, स्टार्च को ये सिंपल शुगर्स में कन्वर्ट करती है, बिल्कुल सही है, ये स्टार्च को आ, जो है सरल कार्बोहाइड्रेट्स में परिवर्तित करती है। अगला देखिए stomach secretes HCl which helps in digestion of fat. Digestion of fat के लिए एचसीएल का कोई रोल नहीं है यहाँ पर। यहाँ पर एचसीएल जो है, जो फैट है ये इमल्सीफाई होते हैं और, और इमल्सीफाई होने के लिए इनको बाइल जूस की रिक्वायरमेंट पड़ती है, तो एचसीएल का यहाँ पर कोई रोल यहाँ पर डाइजेशन ऑफ फैट के लिए नहीं है, ठीक है। अपर जो फोर इंसीजर्स आर प्रेजेंट, तो ये सही है। Cattles are also known as ruminants, तो ये भी यहाँ पर बात बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका सेकंड ऑप्शन है कि आमाशय में एचसीएल स्रावित करता है जो कि वसा के पाचन में मदद करता है, ये ऑप्शन आपका यहाँ पर गलत हो जाएगा, तो सही आंसर भी यही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू। ओके, अब आगे देखते हैं question number forty one, which one of the following is a correct for inhalation. Inhalation यानी जब सांस अंदर खींची जाती है, जब सांस अंदर ली जाती है, तो इनमें से कौन सा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, कौन सा प्रोसेस जो है ये सही होगा अंतः श्वसन वाले केस में। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर होगा diaphragm moves upwards and ribs moves inside, नहीं, अगर ऐसा किया जाएगा तो थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम जो है ये इंक्रीज नहीं होने वाला है। Diaphragm moves upwards and ribs move outside, ribs moves moves outside तो अब यहाँ पर सही है, लेकिन डायफ्राम का अपवर्ड मूवमेंट नहीं हो सकता है। Diaphragm moves downwards and ribs moves outside, ये वाला जो ऑप्शन आपका होगा ऑप्शन नंबर थ्री, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जब डायफ्राम है, जो डोम शेप्ड जो डायफ्राम है ये नीचे की तरफ मूव करेगा और जो रिब्स हैं ये रिब्स बाहर की ओर मूव करेंगी, तभी आपके थोरेसिक कैविटी का जो वॉल्यूम है ये वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा, और वॉल्यूम इंक्रीज होने जाने की वजह से जो प्रेशर डिफरेंस है वो क्रिएट यहाँ पर होगा और एयर जो है फोर्स के साथ ये अंदर की ओर इनहेल हो जाएगी। तो आपका जो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर होगा यानी डायफ्राम नीचे की ओर गति करेगा और पसलियां जो है ये बाहर की ओर गति करेगी, तो थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42, यहाँ पर एक डायग्रामेटिकली जो है ग्लूकोज का फर्दर जो प्रोसीजर है वो यहाँ पर शो किया गया है कि ग्लूकोज बनने के बाद यहाँ पर कौन-कौन से केसेस में कौन-कौन से प्रोडक्ट्स यहाँ पर बना सकता है। तो पहला ऑप्शन है हमारे पास कि अगर ऑक्सीजन की प्रेजेंस यहाँ पर होती है, इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन यहाँ पर ये एलिमेंट्स बनेंगे। लैक ऑफ ऑक्सीजन अगर होगा और मसल्स की हम बात करेंगे तो यहाँ पर ये एलिमेंट्स बनेंगे, और एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन यहाँ पर होगी तो यहाँ पर ये एलिमेंट्स बनेंगे। तो यहाँ पर जो ए क्या है, बी क्या है और सी क्या है, ये आपको डिटेक्ट यहाँ से कर लेने हैं। तो आपको पता है यहाँ पर कि प्रेजेंस ऑफ O2 यहाँ पर होगा तो सीधी सी बात है यहाँ पर जो CO2 है, H2O है और एनर्जी है वो यहाँ पर बन जाएगी। तो पहले ऑप्शन के पास आपके पास यहाँ H2O बन जाएगा और इसी से आप जवाब निकाल सकते हैं। फिर सीधी सी बात है, पहला ऑप्शन अगर आपने क्लिक कर दिया है तो H2O देखिए सिर्फ इसी के अंदर H2O आ रहा है। फिर भी आगे हम देखते हैं लैक ऑफ O2, अगर O2 यहाँ पर नहीं है, ऑक्सीजन यहाँ पर नहीं है और मसल्स की आप बात करते हो तो आपको पता है मसल्स में जो पेन होता है लैक ऑफ ऑक्सीजन की वजह से अगर आप कंटिन्यू एक्सरसाइज कर रहे हैं तो वो होता है due to the formation of lactic acid. Lactic acid का फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाता है जिसकी वजह से आपको पेन जो है वो फील होता है। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन के अंदर लैक्टिक एसिड बिल्कुल आ रहा है हमारे पास, लैक्टिक अम्ल यहाँ पर आ रहा है, लैक्टिक एसिड यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। अब देखिए एब्सेंस ऑफ O2, अगर O2 का एब्सेंस यहाँ पर हो गया यानी फर्मेंटेशन वाली प्रोसेस आ गई है ये, और फर्मेंटेशन वाली प्रोसेस में आपको पता है कि अल्कोहल और एनर्जी के साथ साथ यहाँ पर क्या बनेगी, यहाँ पर बनेगी CO2, CO2 का फॉर्मेशन यहाँ पर होगा। तो थर्ड ऑप्शन के पास बिल्कुल हमारे पास CO2 आ गया है। तो यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है ये बिल्कुल सही हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फॉर the question number 42। आगे देखिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं हम 43 की। 43 में देखिए which one of the following is responsible for the red colour of blood. ये काफी इजी क्वेश्चन आ गया आपके लिए कि रेड कलर जो है ब्लड का ये किसकी वजह से होता है। हमारे पास एक रेड पिगमेंट है जिसकी वजह से ऐसा देखने को मिलेगा हमें और उसका नाम है हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन जो है ये हमारे पास रेड कलर का आयरन पिगमेंट है जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि ब्लड का जो कलर होता है वो कैसा होता है, रेड होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन आपको मार्क कर देना, ये फर्स्ट ऑप्शन इसका सही हो गया। रुधिर का लाल रंग किसकी वजह से होगा, हीमोग्लोबिन की वजह से होगा। ओके, अब देखिए आगे बात करते हैं हम 44 में। 44 में देखिए which one of the following is a mismatch, गलत मिलान कौन सा है इनमें से जो सही मैच नहीं कर रहा है। तो पहला है root hairs, absorption of water, बिल्कुल सही बात है, रूट हेयर्स जो है ये वाटर एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देती हैं, मूल रोम जो है जल का अवशोषण करती हैं। अगला देखिए स्टोमेटा, स्टोमेटाज जो यहाँ पर माइन्यूट पोर्स है लीव्स के ऊपर, इनके लिए लिखा है सिंथेसिस ऑफ फूड, तो फूड का सिंथेसिस स्टोमेटाज नहीं करते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो गैसियस एक्सचेंज वाला प्रोसेस है वो हमें देखने को मिलता है, तो भोजन का संश्लेषण जो होगा ये स्टोमेटा से, रंध्रों से नहीं होगा। अगला हम देखेंगे जाइलम, जाइलम ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ वाटर ओके है, phloem, phloem transportation of food ये भी ओके है। तो आपका जो गलत मिलान है, जो मिसमैच है वो है ऑप्शन नंबर सेकंड, तो सेकंड ऑप्शन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। रंध्र जो है भोजन का संश्लेषण नहीं करते, ये गैसीय विनिमय में जो है भाग लेंगे। अगला देखेंगे हम क्वेश्चन नंबर 45। इसमें देखिए 45 में which one is the correct path for urination. Urination के लिए, यूरिन को बॉडी से बाहर निकालने के लिए जो सही पाथ है वो पाथ आपको यहाँ पर चेक कर लेना है। तो फॉर्मेशन कहाँ हो रहा है इसका, किडनीज, ओके किडनी यहाँ पर सबसे पहले आ गई है। उसका यूरेटर, हर एक किडनी से एक यूरेटर निकलेगा, दो किडनी दो यूरेटर्स वहां से पास करेंगे, ये भी सही है। उसका स्टोर हो जाएगा ये टेम्परेरीली कहाँ पर, यूरिनरी ब्लैडर में, और फाइनली बॉडी से बाहर निकलेगा थ्रू the urethra. तो पहला ही ऑप्शन जो है यहाँ पर बिल्कुल सही मैच कर रहा है हमारे पास। देखिए वृक्क में निर्माण होगा, मूत्र वाहिनी से आएगा और मूत्राशय में इसको स्टोर किया जाएगा और मूत्र मार्ग से ये बॉडी से बाहर निकाल दिया जाएगा। तो जो पहला ही हम ऑप्शन देख रहे हैं वो बिल्कुल सही पाथ है यूरिनेशन के लिए, तो फर्स्ट ऑप्शन ही इसका जो है करेक्ट आंसर यहाँ पर आपको नजर आएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 46। 46 में देखिए, in which plant winged seeds are found. ये आपकी एनसीईआरटी का जो डायरेक्ट क्वेश्चन है, एग्जाम्पल से आप इसको देख सकते हैं कि पंख युक्त बीज जो है वो कौन से पादप में आपको मिलेंगे। तो यहाँ पर जो सेहिजन है, ड्रमस्टिक, ड्रमस्टिक का जो सीड है वो आप देखते हैं ड्रमस्टिक के सीड में कुछ ऐसा सा आपको इसका सीड दिखाई देगा जहां पर ऐसे विंग्स, ये जो हैं ये आपको विंग्स यहाँ पर दिखाई देंगे, ऐसा इसका स्ट्रक्चर होता है। जबकि यहाँ सेंट्रलाइज्ड जो है ये है सीड, तो यहाँ ऐसा स्ट्रक्चर आपको सीड का नजर आएगा जहां पर विंग्स जो है दोनों तरफ यहाँ नजर आएंगे, तो इसको इसीलिए विंग्ड सीड कहा जाता है। ड्रमस्टिक में ऐसा देखने को हमें मिलता है। तो इसका जो फाइनल ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 4 ड्रमस्टिक, ड्रमस्टिक जो है इसका सही आंसर हो जाता है। ओके, अब देखते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ, question number 47। Read the following statements carefully and find out the incorrect statement. यहाँ स्टेटमेंट्स को आपको पढ़ना है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स को आपको यहाँ पहचानना है। तो पहला स्टेटमेंट देखते हैं, flowers which contain both stamens and pistils, जहां दोनों होते हैं, पिस्टल्स भी हैं स्टेमन्स भी हैं, यानी मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स दोनों हैं, उन्हें बाइसेक्सुअल कहा जाता है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, तो पहला यहाँ पर सही हो गया, इनकरेक्ट नहीं है। अगला देखिए, the transfer of pollen grains from anther to the stigma of a flower is called fertilization. नहीं, ये गलत हो गया है, क्योंकि एंथर से हम देखते हैं कि जो पोलन्स हैं, पोलन्स का ट्रांसफर होता है कहाँ, स्टिग्मा पे, यानी मेल फ्लावर से फीमेल पार्ट की हम अगर बात करें तो ये वाला जो प्रोसीजर है, यानी the transfer of pollen grains from the anther to the stigma is known as pollination. इसका नाम जो है वो पॉलिनेशन होता है, ना कि फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन क्या होता है, fusion of male and female gametes. तो यहाँ फर्टिलाइजेशन, पॉलिनेशन की जगह फर्टिलाइजेशन दिया हुआ है, तो ये वाला जो होगा ये इनकरेक्ट हो जाएगा। In sexual reproduction male and female gametes are fused to form a zygote, बिल्कुल सही है ये। और the fruit is the ripened ovary, हमें पता है ओवरी ही डेवलप होने के बाद फ्रूट का फॉर्मेशन करते हैं। तो सारे स्टेटमेंट्स आपके यहाँ पर सही हैं। गलत जो स्टेटमेंट हो जाएगा वो आपका सेकंड स्टेटमेंट हो जाएगा, जिसका मतलब क्या है कि परागकणों का परागकोश से पुष्प की वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण निषेचन कहलाता है। निषेचन नहीं कहलाता है, वो क्या कहलाता है, वो परागण कहलाता है। तो ये वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। ओके, अब देखते हैं हम आगे क्वेश्चन नंबर 48 की तरफ। तो यहाँ देखिए Which one of the following organism reproduces through the fragmentation method? Fragmentation method को आपको देखना है कि फ्रेगमेंटेशन मेथड से, विखंडन विधि से कौन सा जीव जो है जनन करता है, कौन सा ऑर्गेनिज्म यहाँ पर रिप्रोड्यूस करता है। तो यीस्ट की हम बात करें तो यीस्ट के लिए तो हम बोलते हैं नहीं, ये करता है रिप्रोडक्शन किससे, बडिंग प्रोसेस से ये रिप्रोडक्शन करता है। अमीबा की हम बात करें तो अमीबा के लिए हम बोलते हैं ये रिप्रोड्यूस करता है by the process of binary fission, binary fission, uh, process से ये रिप्रोड्यूस करता है, ठीक है। इसके बाद हम आगे देखते हैं ब्रायोफाइलम। ब्रायोफाइलम तो आप वेजिटेटिव प्रोपेगेशन से देखते हैं कि जो लीव्स हैं, लीव्स पर कुछ एडवेंशियस बर्ड्स बन जाती हैं जिनसे हम इनको आगे रिप्रोड्यूस करवा सकते हैं। तो जो ऑप्शन आपके पास पायरोगायरा है ये बिल्कुल सही आपके पास आ जाता है, जो फ्रेगमेंटेशन विखंडन विधि से जनन करता है, रिप्रोड्यूस करता है। तो ऑप्शन नंबर 4 जो है, ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। Okay, now moving on to the next question, forty ninth, forty ninth question में देखिए सीधा इसका आंसर आएगा वर्ल्ड वाटर डे ये कब मनाया जाएगा, विश्व जल दिवस। तो ये डायरेक्ट आपका आंसर यहाँ पर है 22 मार्च, 22 मार्च को वर्ल्ड वाटर डे जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है। तो ऑप्शन आपका कौन सा सही हो गया, ऑप्शन थर्ड आपका यहाँ पर सही हो जाता है। और अब हम बात करते हैं हमारे फाइनल क्वेश्चन की, that is the function of WBCs is, WBCs का कार्य क्या है। तो यहाँ पर आप देखिए ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ऑक्सीजन नहीं, ये ट्रांसपोर्ट नहीं करता, ये हीमोग्लोबिन का काम हो गया। फाइट अगेंस्ट जर्म्स बिल्कुल सही है। एंटीबॉडीज जहां आपका वर्ड आ गया है, क्योंकि आप जानते हैं डब्ल्यूबीसीज जो हैं, डब्ल्यूबीसी वो सेल्स हैं जिनको बॉडी की सोल्जर्स, सोल्जर्स ऑफ बॉडी कहा जाता है, यानी जो बाहर से जो, अ, एंटीजन्स आते हैं उनके खिलाफ ये फाइट करती है, लड़ाई करती है। तो इनका काम हो गया फाइट अगेंस्ट दी जर्म्स, रोगाणुओं के विरुद्ध लड़ना। यही ऑप्शन इसका सही होगा, इन्वो-, अ, सेकंड ऑप्शन ही इसका सही होगा, ठीक है। ये इन्वॉल्व इन ब्लड क्लॉटिंग ये भी नहीं होगा इसका, और ऑल ऑफ these भी इसका नहीं होगा, ठीक है। तो जो सही ऑप्शन है इस क्वेश्चन का वो है क्वेश्चन नंबर सेकंड, रोगाणुओं के विरुद्ध लड़ना, या हम कहें fight against the germs. Okay, तो ये आ गए आपके बायोलॉजी पार्ट, जो साइंस का बायोलॉजी पार्ट है उसके सारे solutions. Okay, best of luck for your results, thank you.
Hello students, welcome to video solution of class 7। Question number 51 देखो, which of the following is true, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा सही है। तो पहला ऑप्शन देखो यहाँ पर क्या कहता है, माइनस एट प्लस करना है माइनस टू माइनस फोर, तो ये हो जाता है माइनस ट्वेल्व, ठीक है। और इधर हो गया माइनस एट और ये माइनस माइनस प्लस फोर हो गया, तो फोर माइनस एट कितना हो जाएगा, माइनस फोर। यहाँ पर बीच में साइन लगाया हुआ है ग्रेटर का, तो माइनस ट्वेल्व लेस देन होता है माइनस फोर से, ना कि ग्रेटर देन। तो पहला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। दूसरा देखो minus twelve less than minus four होता है, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है, बराबर नहीं होता है, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन कौन सा जाएगा, ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट होगा। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 52 minus one minus one multiply करना है 10 बार, तो 10 बार करोगे इवन टाइम्स हो रहा है तो इवन टाइम्स जो साइन होगा वो हो जाएगा पॉजिटिव में कन्वर्ट, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 1। तो 1 को 1 से मल्टीप्लाई करते हुए चलोगे, कितनी बार भी मल्टीप्लाई करो 1 ही होगा, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा इसका फर्स्ट। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन 53, वह पूर्णांक जिसका गुणनफल माइनस एक के साथ 0 है, तो एक के साथ में 0 कब आएगा, जब वो 0 से मल्टीप्लाई होगा, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा उचित भिन्न है, प्रॉपर फ्रैक्शन बताना है। तो प्रॉपर फ्रैक्शन में क्या होता है, न्यूमरेटर छोटा होता है, तो यहाँ पर देखो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा है, यहाँ पर भी बड़ा है, यहाँ पर भी बड़ा है और यहाँ पर छोटा है, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा 4। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन 55, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन दिया हुआ है 35/8, इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में देखो डिवाइड में 8 है तो यहाँ पर 8 रहेगा, तो ये हो सकता है, ये हो सकता है और ये हो सकता है। अब इसको मल्टीप्लाई करोगे एट फोर जा थर्टी टू और थर्टी टू प्लस थ्री कितना हो जाएगा थर्टी फाइव अपॉन एट, तो ये ऑप्शन आपका सही चला जाएगा, ठीक है, बाकी के ऑप्शन गलत। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 56, the side of an equilateral triangle is one upon two centimetre, the perimeter of the triangle. अब पेरीमीटर बताना है, इक्विलेटरल ट्राइंगल है तो सारी की सारी साइड कितनी होगी one upon two centimetre, multiply कर दोगे किससे, 3 से, तो कितना हो जाएगा थ्री अपॉन टू सेंटीमीटर। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 3। फिर है 57, कहता है कि Manish work for one upon two of an hour, एक बटे दो आवर वो काम करता है। फिर Yash worked one upon four of one upon four hour हो गया, ठीक है। For how much time did both work together, यानी कि कितनी देर दोनों ने काम करा, तो वन अपॉन टू और वन अपॉन फोर को ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा थ्री अपॉन फोर आवर, तो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। देखो क्या कहता है, the mode is always one of the number in the data. Mode क्या होता है, बहुलक जो अपने पास में आंकड़े दिए हुए होते हैं उन्हीं में से ही एक होता है, ठीक है, तो इसका ऑप्शन बिल्कुल सही है। दूसरा, the mean is always one of the number, तो मीन है तो मीन दो नंबर के बीच में भी कोई ना कोई एक नंबर हो सकता है, ठीक है, डिपेंड करता है। और बाकी के ये दोनों स्टेटमेंट भी क्या है, गलत है। Mean less than mode in data और mean median less than mode in data, तो ऑप्शन आपका कौन सा चला जाएगा, ऑप्शन नंबर 1 सही होगा। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये एक टेबल दी हुई है, सेल दी हुई है मैथ्स बुक की और इंग्लिश बुक की 2005 से लेके 2008 तक। अब देखो क्वेश्चन क्या कहता है, in which year is the difference in the sale minimum. तो डिफरेंस पूछा है कि कौन से ईयर में जो सेल है वो मिनिमम है। तो यहाँ पर देखो मिनिमम पूछा है कौन से साल में, तो यहाँ पर जो डिफरेंस है वो कितने का है, 100 का, यहाँ पर डिफरेंस है 50 का, यहाँ पर है 200 का और यहाँ पर है 0 का डिफरेंस। तो सबसे कम डिफरेंस कौन से साल में हुआ, 2008 में, ऑप्शन नंबर 1। फिर है नेक्स्ट 2005 में, ठीक है, the rise in the sale of maths book, तो मैथ्स बुक का पूछ रहा है फ्रॉम 2005 टू 2008, तो 2005 से लेके 2008 तक देखो कितनी सेल हुई, तो 200 से कितनी हो गई, 500 हो गई, तो डिफरेंस कितने का हो गया इसका, 300 का हो गया, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 3।
फिर है 61, find the ratio of sales of English book in 2005 to 2007। Ratio बताना है इंग्लिश बुक का 2005 का 2007 के साथ। तो देखो 2005 में कितनी थी इंग्लिश बुक, 2005 में है 100 और 2008 में है 2005 और 2007, 2007 में है आपके 200। तो 100 का बताना है 200 के साथ में रेशियो, तो दो जीरो से दो जीरो चली गई, क्या, क्या बच गया, एक रेशियो दो। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। फिर है 62, write the following statement in the form of an equation. 1/3 of n, तो n का 1/3 करना है तो n upon three is यानी कि equals to 4 more than 5, तो 5 से कितना ज्यादा है, 4 ज्यादा है, तो इसे मिलता जुलता यहाँ पर कोई दिख नहीं रहा। तो देखो यहाँ पर माइनस पाँच करा हुआ है, तो बिल्कुल अपन 5 को राइट साइड में लेके जाएंगे तो एन बाई थ्री माइनस पाँच बराबर क्या हो जाता है, 4। तो ऑप्शन अपन कौन सा लेके चलेंगे, option number first. Next question है 63, समीकरण का हल बताना है। तो देखो ये दिया हुआ है माइनस का दो एक्स प्लस तीन बराबर चार, तो एक्स प्लस तीन बराबर कितना हो जाएगा, माइनस दो से चार को भाग करेंगे तो कितना आएगा, माइनस का दो, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, माइनस का तीन और माइनस का दो बराबर कितना हो जाएगा, माइनस का पाँच। तो ऑप्शन चला जाएगा ऑप्शन नंबर 4। फिर है which of the following statement is true, कौन सा सत्य है। देखो two acute angle can be complementary, दो न्यून कोण एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं। तो पूरक का मतलब क्या हुआ कि उनका सम 90 डिग्री हो सकता है, तो 90 डिग्री से छोटे ही होंगे, ठीक है। तो दो न्यून कोण हो सकते हैं, तो ये सत्य है। दो अधिक कोण एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं, तो दो जब अधिक कोण आ जाएंगे अपने पास में ऑब्ट्यूस एंगल होंगे, तो ऑब्ट्यूस एंगल का सम कितना चला जाएगा, 90 डिग्री से ज्यादा जाएगा। अब 90 डिग्री से ज्यादा जाएगा तो वो एक दूसरे के पूरक नहीं हो सकते, पूरक का मतलब उन दोनों का सम 90 डिग्री नहीं हो सकता, तो दूसरा गलत हो जाएगा। दो समकोण एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं, अब दो समकोण है तो दो समकोण का मतलब 90 डिग्री प्लस 90 डिग्री, वो तो 90 डिग्री से ज्यादा जाएगा, यानी कि ये भी एक दूसरे का पूरक नहीं हो सकते। एक अधिक कोण और एक न्यून कोण एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं, तो अधिक कोण हो गया तो वो तो वैसे ही 90 डिग्री से ज्यादा चला गया, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही होगा। फिर है नेक्स्ट 65, निम्न में से कौन सा कोण अपने पूरक के बराबर है, यानी कि पूरक के बराबर है, तो एक एंगल हो गया, मान लिया ए हो गया, वो किसके बराबर है, बी के बराबर है, और इन दोनों का सम क्या होगा, ए प्लस बी बराबर 90 डिग्री। अब दोनों बराबर है तो 90 डिग्री को बराबर बराबर भागों में बांटेंगे तो एक का मेजरमेंट कितना चला जाएगा, 45 डिग्री, तो इसका पूरक भी कितना हो जाएगा, 45 डिग्री, तो दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होंगे। तो ऑप्शन कौन सा चला जाएगा, ऑप्शन नंबर 3। फिर देखो 66 है, 0 डिग्री का समपूरक कोण, यानी कि 0 पे कितना ऐड करेंगे कि 180 डिग्री हो जाए, तो वो तो 180 डिग्री ही जाएगा, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा 180 डिग्री।
फिर है 67, क्या कहता है कि in the following figure tell which pair of an, of angles are alternate angle. Alternate पूछा है तो अल्टरनेट में देखो जेड की शेप बनती है, तो ये एंगल और ये एंगल क्या होंगे, अल्टरनेट, या फिर इस तरीके से भी जेड बन सकता है, तो 2 और 8 भी अल्टरनेट हो जाएगा, 3 और 5 भी अल्टरनेट हो सकता है। तो यहाँ पर देखो ऑप्शन दिया गया 3 और 5, तो ये अल्टरनेट होगा। बाकी के जो एंगल दिए हुए हैं ये एंगल कौन से होंगे, ये सारे के सारे एंगल है कॉरेस्पॉन्डिंग, संगत कोण, ठीक। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4। फिर नेक्स्ट है निम्न आकृति में x का मान बताओ। तो देखो x का मान बताना है, तो x यहाँ पर है, ये 45 डिग्री का है, तो ये भी कितने का जाएगा, 45 डिग्री का, वर्टिकली अपोजिट एंगल है, शीर्षाभिमुख कोण, और ये दोनों साइड बराबर हैं, तो बराबर हैं तो इनके जो अपोजिट इंटीरियर एंगल होंगे वो भी एक दूसरे के बराबर होंगे, तो x किसके बराबर होगा, 45 डिग्री के बराबर होगा, तो ऑप्शन नंबर 3 इसका सही हो जाएगा। फिर है 69, in the following figure the value of x, x की वैल्यू बतानी है जब बी ए और सी ई पैरेलल हैं, तो ये और ये दोनों पैरेलल हैं, तो देखो यहाँ पर जेड की आकृति बन रही है, जेड की आकृति बन रही है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या होंगे, बराबर होंगे, तो ये 65 का है, तो ये भी कितने का होगा, 65 का। अब ये एक त्रिभुज बन रहा है, तो त्रिभुज के अंदर बनने वाले कोणों का योग कितना होता है, 180, तो x बराबर कितना हो जाएगा, 180 में से इन दोनों को जोड़ के माइनस करना है, तो 50 प्लस 65 डिग्री, तो 180 में से माइनस कर दो, ये कितना हो गया, 115 डिग्री, तो कितना आ जाएगा, 65 डिग्री, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। फिर है 70, in the following figure ABC is a equilateral triangle, ये एबीसी ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये क्या हो जाएगा, ये 60 का, ये भी 60 का और ये भी 60 का हो जाएगा, ठीक। अब ये कहता है कि x का मान बताना है, तो ये 60 का है तो ये कितने का आ जाएगा, 120 डिग्री का, ये 120 का और ये 30 का, x का मान बताना है, तो 120 और 30 कितने हो गए, 150, 180 में से माइनस कर दो तो कितना हो जाएगा, 30 डिग्री, तो इसका आंसर कितना चला जाएगा, 30 डिग्री चला जाएगा, ठीक। तो 30 डिग्री हो गया ऑप्शन नंबर पहला। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन 71, क्या कहता है, we want to show that A R T P E N के कॉरेस्पॉन्डिंग है, ठीक है, कॉन्ग्रुएंट है, कॉन्ग्रुएंट है तो दोनों के दोनों एक ही ट्रायंगल को रिप्रेजेंट करेंगे, कॉरेस्पॉन्डिंग साइड एक दूसरे के बराबर होगी और कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल भी बराबर होंगे। तो ये हो गया ए आर टी और ये हो गया पी ई एन, ठीक, अब ए आर टी और पी ई एन है, ऑर्डर भी सेम ही होगा। ए आर किसके बराबर होगा, पी ई के बराबर होगा, आर टी किसके बराबर होगा, ई एन के बराबर होगा, और ए टी किसके बराबर होगा, पी एन के बराबर होगा। सेम एंगल ए पी के बराबर होगा और आर ई के बराबर होगा और टी एन के बराबर होगा, अगर ये कॉरेस्पॉन्डिंग दिया हुआ है। ठीक है, अब देखो अपने को ए एस से क्राइटेरिया लगाना है, यानी कि एंगल साइड एंगल लगाना है, और अपने को क्या क्या दे दिया, ए टी और पी एन बराबर है, तो ये ए टी और ये पी एन ये दोनों बराबर है, तो ये साइड दे दी, तो इन्हीं के ऊपर इंक्लूडेड ये दोनों एंगल होंगे एंगल साइड एंगल के लिए। दूसरा एंगल अपने को दे दिया ए बराबर पी है, तो ए बराबर क्या दे दिया पी, तो तीसरा क्राइटेरिया अपने को क्या लेना पड़ेगा, टी किसके बराबर, एन के बराबर, तो एंगल टी बराबर एंगल एन, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 72 कि एबीसी और पी क्यू आर कॉन्ग्रुएंट है, तो सी ए के कॉरेस्पॉन्डिंग में कौन होगा, तो देखो सी और ए, तो ये सी ए है, तो ये कौन सी आ जाएगी आर पी, तो ऑप्शन हो जाएगा कौन सा, ऑप्शन नंबर 3। फिर है the number of students in 2007 was 2000, 2007 में कितने स्टूडेंट हैं, 2000 हैं, और ये कितने हो गए, 2400 हो गए, कब, 2008 में। परसेंटेज इंक्रीज पूछ रहा है तो कितने बढ़ गए, 400 बढ़ गए, और कितने पे बढ़ गए, पहले कितने थे 2000, तो 400 का इंक्रीमेंट हुआ है कितने के ऊपर, 2000 के ऊपर। परसेंट के लिए 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो दो जीरो से ये दो जीरो चला गया, एक जीरो से ये चला गया, 40 डिवाइड हो जाएगा 2 से कितनी बार, 20 बार, तो 20% का इंक्रीमेंट हो गया, तो ऑप्शन नंबर 4 इसका सही हो जाएगा। ठीक, फिर है चौथर, the angle of a triangle are in the ratio 1 1 2, तो ये 1 रेशियो 1 रेशियो 2 में है, लार्जेस्ट एंगल पूछा है, यानी कि लार्जेस्ट रेशियो किसका है, 2 का, तो ये बताना है। तो इनको अपन ने क्या मान लिया, x प्लस एक्स और प्लस टू एक्स, वन है तो वन एक्स का मतलब एक्स हो गया, ये भी वन एक्स का मतलब एक्स हो गया, और ये हो गया टू एक्स। त्रिभुज है, ट्राइंगल है, तो इन सब का सम 180 डिग्री होगा। ये हो गई चार एक्स बराबर 180 डिग्री, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, 45 डिग्री। अब किसका पूछा है, टू एक्स का, तो टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट है 75, 3 मीटर से 60 सेंटीमीटर का अनुपात बताना है, तो 3 मीटर रेशियो 60 सेंटीमीटर, तो 3 मीटर है तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट करो, कितना हो जाएगा 300, और ये है 60, 0 से 0 चला गया, छह पंजो तीस और छह एकम छह, पांच रेशियो एक, इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार पुस्तकों का मूल्य 20 रुपए है, तो एक का कितना हो जाएगा, चार का 20 है तो चार से भाग कर दो, चार पंजो बीस, एक पुस्तक का मूल्य कितना हो गया, 5 रुपए। सात पुस्तकों का मूल्य बताना है तो सात के लिए सात से मल्टीप्लाई कर दो, सात पंजो पैंतीस, तो सात बुक का जो कॉस्ट है वो कितना हो जाएगा, 35, तो ऑप्शन नंबर 2।
फिर देखो नेक्स्ट है 77, सॉल्व करना है, सेवन डिवाइड बाई ट्वेल्व भाग माइनस का सेवन डिवाइड बाई ट्वेल्व, तो सेम से सेम कटेगा, वन टाइम जाएगा, एक नंबर नेगेटिव है तो आंसर कैसा हो जाएगा, माइनस का एक, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका सही हो जाएगा। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है 78, दो रेशियो है बराबर में दिए हुए हैं तो माइनस के सात बटे ग्यारह बराबर चौदह बटे एक्स, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का सात एक्स बराबर इलेवन मल्टीप्लाई फोर्टीन, सेवन से फोर्टीन चला जाएगा दो बार तो माइनस का एक्स बराबर कितना हो गया बाईस, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा माइनस का बाईस, तो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। फिर है सेवेंटी नाइन, ये कहता है कि इसके समतुल्य नहीं है, which is not equal to seven upon minus four. तो देखो ये हो रहा है सेवन का टू टाइम, तो सेवन टू जा फोर्टीन और माइनस फोर का टू टाइम हो गया एट, तो ये तो इसके है, ठीक है। सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ये भी हो रहा है। सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और फोर फोर जा सिक्सटीन, ये भी हो रहा है। अब ये नेगेटिव का ऊपर नीचे चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, नंबर नेगेटिव है तो ये भी नेगेटिव है, ठीक। अब ये हो गया सेवन का, ये हो गया वन टाइम सेवन और ये हो रहा है फोर का टू टाइम, तो यहाँ पर जो रेशियो है वो बिगड़ रहा है, ऊपर वाला भी टू टाइम है तो नीचे वाला भी टू टाइम होना चाहिए, वन टाइम है तो वन टाइम होना चाहिए। तो यहाँ पर सेवन तो सेवन का वन टाइम हो रहा है और फोर का एट हो रहा है टू टाइम, इसलिए ये इसके इक्वलेंट में नहीं है, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर अपना आंसर सही होगा। देखो which of the following is true, अब इनमें से बताना है, एक तो है एक बटा माइनस का दो, ठीक है, तो एक बटा माइनस का दो की वैल्यू क्या होगी, एक में दो से भाग करोगे कितना जाएगा, जीरो पॉइंट पाँच जाएगा, और माइनस है तो माइनस का चला जाएगा, और माइनस का एक बटा तीन तो माइनस का है तो ये भी माइनस का होगा, और एक में तीन का भाग देंगे तो कितना जाएगा, जीरो पॉइंट तीन तीन तीन, ये चलता रहेगा, ठीक है, तो जीरो पॉइंट तीन अप्रोक्स इसकी वैल्यू ली जा सकती है। अब नेगेटिव है तो नेगेटिव में जो छोटा नंबर दिखेगा वो बड़ा नंबर होता है, तो जीरो पॉइंट तैंतीस जीरो पॉइंट पाँच से छोटा है लेकिन माइनस में है तो ये नंबर क्या हो जाएगा बड़ा, तो ये ग्रेटर देन है किसके, इसके, तो माइनस का एक बटा तीन ग्रेटर है एक बटा माइनस का दो का, तो ऑप्शन कौन सा चला जाएगा, ऑप्शन नंबर दो इसका सही रहेगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है 81, how many perpendicular lines can be drawn to a line from a point not on it. अगर कहता है कि एक लाइन के ऊपर और एक बिंदु से आपको एक लाइन खींचनी है परपेंडिकुलर, और वो भी बाहर है ना कि लाइन के ऊपर है, तो इससे इसके ऊपर एक ही परपेंडिकुलर ड्रॉ करी जा सकती है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट वन, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है 82, which vertex of angle ABC is right angled. Right angle पूछा है कि भाई इसमें एबीसी के ऊपर राइट एंगल कहां पर होगा, एबी दिया हुआ है आठ सेंटीमीटर, ये लो ये बना दी एबी कितनी हो गई आठ सेंटीमीटर की, और फिर कहता है लॉन्गेस्ट साइड, यानी कि एक तो हो गया परपेंडिकुलर और एक लॉन्गेस्ट साइड जो कि कौन होती है हाइपोटेनियस, तो हाइपोटेनियस कौन सा हो गया बीसी, तो ये बी है तो ये कौन हो जाएगा सी, ये हो गया दस सेंटीमीटर का, तो यहाँ पर राइट एंगल किसके ऊपर हो रहा है ए के ऊपर, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो।
नेक्स्ट है 83, an isosceles triangle is to be constructed. एक आइसोसेल ट्रायंगल बनाया जाना है, ठीक है। आइसोसेल का मतलब कि जिसमें दो साइड कैसी होती हैं, बराबर होती हैं, बाकी एक इन दोनों से अलग होती है। Which of the given statement is incorrect. अब इनमें से बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। अब जैसे कि मान लिया कि भाई ये हो गया पी क्यू आर, तो ये कहता है कि P R is the hypotenuse of P Q R. अब ये इस तरीके से ना हो कि इस तरीके से भी हो सकता है, ठीक है। और इसमें ये कह दिया कि भाई P R is the hypotenuse, तो बिल्कुल अपन पी आर बना सकते हैं, ये दोनों बराबर होंगी, तो ये हो गया पी क्यू आर। अपने पास में साइक्लिक ऑर्डर जाना चाहिए पी क्यू आर, तो ये दोनों पॉसिबल है, ठीक है। Triangle P Q R is an equilateral triangle. अब ये कही दिया कि ये आइसोसेल है तो ये इक्विलेटरल कहाँ से होगा, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट कौन सा हो जाता है, गलत हो जाता है, और यही अपने को पूछा है। P Q R is an right angle triangle, अब यहाँ पर बिल्कुल सही है, आइसोसेल ट्राइंगल में भी ये राइट एंगल ट्राइंगल बनाया जा सकता है, ठीक है। If right angle triangle P Q R has its equal sides measuring 45 degree each, तो अगर ये देखो राइट एंगल ट्राइंगल है तो ये 90 का हो गया और ये दोनों साइड बराबर है, तो इनकी जो अपोजिट इंटीरियर एंगल होंगे वो कितने कितने के होंगे, वो भी बराबर होंगे, तो बच गया 90 डिग्री। दोनों को बराबर बराबर बांटोगे तो 45 डिग्री इसके पास जाएगा और 45 डिग्री इसके पास जाएगा, तो चौथा भी सही है। तो ऑप्शन कौन सा गलत हो गया, ऑप्शन नंबर 2, तो ये हो जाएगा करेक्ट आंसर। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, कहता है कि निम्न आकृति का परिमाप बताओ। तो परिमाप देखो ये सेमी सर्कल दे दिया, तो सेमी सर्कल का निकालोगे तो सेमी सर्कल का क्या हो जाएगा, पाई आर प्लस क्या कर दोगे इसकी ये जो लेंथ है जिसको हम क्या कहेंगे डायामीटर, तो पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, रेडियस आपके पास में दी हुई है 21 सेंटीमीटर, तो 21 प्लस डायामीटर कितना हो जाएगा, रेडियस का दुगुना, तो 21 का दुगुना कितना हो जाएगा बयालीस, सात से ये चला जाएगा तीन बार, तो बाईस तिया छियासठ, और प्लस बयालीस करोगे तो ये हो जाएगा 108 सेंटीमीटर, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। फिर है next 85, the area of parallelogram ABCD in which AB, अब एबीसीडी एक पैरेललोग्राम है, ठीक है, ये दे दिया ए बी सी और डी। इस पे कहता है कि ए बी है 6.2 की, तो ये कह दिया अपन 6.2 centimetre. Perpendicular from C on A B, तो सी के ऊपर ए बी के ऊपर जो परपेंडिकुलर है वो कितने का हो गया, 5 सेंटीमीटर का। अब कोई भी पैरेललोग्राम होता है तो उसका जो एरिया है वो क्या होता है, base multiply by height. Base कितना हो गया 6.2 और हाइट कितनी हो गई 5, मल्टीप्लाई कर लो कितना हो जाएगा 33 इकतीस, कितना हो जाएगा 31.0, यानी कि 31 सेंटीमीटर, तो हो जाएगा 31 सेंटीमीटर स्क्वायर। एरिया पूछा है तो स्क्वायर यूनिट लगेगा, ठीक। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन 86, a rectangle wire of length 40 centimetre and breadth 20 centimetre, लंबाई और चौड़ाई दे दी तो लेंथ हो गई 40 सेंटीमीटर और ब्रिथ हो गई 20 centimetre. Bent in the shape of square, एक स्क्वायर में बेंट कर दिया, साइड ऑफ स्क्वायर बताना है। अब देखो इसी लेंथ और ब्रिथ से स्क्वायर बनाया गया है, ठीक है, तो इसी से ही ये बनाया गया। तो ये जो तार की जो लंबाई है ये इसमें और एक वर्ग में स्क्वायर में दोनों में इसकी लंबाई कैसी होगी, बराबर होगी। अब लंबाई की बात करें तो ये इसका क्या हो जाएगा, पेरीमीटर। तो पेरीमीटर किसका, perimeter of rectangle is equals to perimeter of square. तो रेक्टेंगल का होता है 2 multiply length plus breadth equals to हो जाएगा 4 मल्टीप्लाई बाई साइड। तो 2 मल्टीप्लाई लेंथ क्या हो जाएगी, लेंथ दे दी अपने पास में 40, ब्रिथ दे दी 20 equals to 4 multiply by side. Solve करो तो 40 प्लस 20 60, 60 का 2 टाइम कितना हो जाएगा 120, 120 equals to 4 multiply by side. अब साइड निकालनी तो 4 यहाँ पर आ जाएगा डिवाइड में, 4 से डिवाइड कर दो कितना हो जाएगा 30 सेंटीमीटर। तो साइड कितनी चली जाएगी, ऑप्शन नंबर 3 30 सेंटीमीटर। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन 87, z equals to 10 के लिए इसकी वैल्यू निकालनी है, z cube minus three multiply z minus ten. अब यहाँ पर 10 रखोगे तो ये हो गया 10 माइनस 10 जो कि क्या होता है 0, 0 को 3 से मल्टीप्लाई करोगे 0 और यहाँ पर आ जाएगा 10 की पावर 3 माइनस 0 करोगे तो यही मिलेगा, 10 की पावर 3 कितना हो जाता है 1000, 1000। तो आंसर कौन सा हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। फिर है 88, कहता है value of expression, value expression दे दिया a cube b cube plus c cube minus three a b c. A की वैल्यू 2 है तो यहाँ पर 2 का क्यूब हो जाएगा, बी की वैल्यू 3 है यहाँ पर 3 का क्यूब हो गया, सी की वैल्यू 4 है तो ये हो गया 4 का cube minus three multiply two multiply three multiply four. Solve करोगे 2 का क्यूब हो गया 8, 3 का क्यूब कितना हो गया 27 और 4 का क्यूब 64 माइनस इनको मल्टीप्लाई करोगे 3 टू जा 6, 6 थ्री जा 18 और 18 फोर जा 72। तो देखो 64 और 8 मिलके बनता है 72, तो 72 में से 72 गया 0, कितना बच गया 27। तो ऑप्शन नंबर 4 इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है 89, x इक्वल्स टू 0 पे क्या कहता है, the expression x square minus five x plus k, ये x इक्वल्स टू 0 पे तो x की वैल्यू 0 रखोगे तो ये हो गया 0 माइनस 5 को 0 से मल्टीप्लाई करोगे 0 और प्लस k किसके इक्वल हो जाता है 5 के इक्वल हो जाता है। तो k की वैल्यू पूछे तो ये तो 0 हट गया, तो k की वैल्यू क्या बच गई 5 बच गई, तो ऑप्शन नंबर 4 इसका सही हो जाएगा। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन 90, 243 का घातांकीय रूप एक्सपोनेंशियल फॉर्म बताना है। तो 243 को देखो क्या कहा जा सकता है, प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे तो 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3 आएगा, पांच बार आएगा, तो ये कितना हो जाएगा 3 टू दी पावर 5। तो ये एक्सपोनेंशियल फॉर्म हो जाएगी किसकी, 243 की, ऑप्शन नंबर 2। फिर है माइनस टू पावर थ्री का मान बताना है, तो माइनस टू को मल्टीप्लाई माइनस टू से मल्टीप्लाई माइनस टू हो गई minus two to the power three, minus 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 तीन बार है तो माइनस में आएगा, टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट, तो माइनस का एट इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर 4। फिर है 92 का minus one to the power सम संख्या, यानी कि इवन नंबर है, तो पावर जब इवन होगी तो नेगेटिव का पॉजिटिव हो जाता है और वन की पावर कितनी भी हो तो वो वन रहेगा, तो प्लस का वन इसका आंसर होगा, तो ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है 93, how many lines of symmetry are there in an equilateral triangle. Equilateral triangle में है तो सिमेट्री लाइन कितनी होंगी, तीन होगी, एक दो और ये तीन, ये तीनों जो सिमेट्रिकल लाइन है इनको एक दूसरे को बराबर बराबर भागों में डिवाइड करेगी, तो कितना हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर 3। फिर है 94, निम्न आकृति में कितनी सममित रेखाएं हैं, लाइन ऑफ सिमेट्री बतानी है तो इसकी एक ही लाइन ऑफ सिमेट्री जाएगी इस तरीके से, वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री होगी, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। फिर है 95, how many lines of symmetry are there in a parallelogram. Parallelogram में कितनी होती है, पैरेललोग्राम में एक भी नहीं होती है, तो आंसर क्या हो जाएगा जीरो। देखो 96 क्या कहता है, two cubes of edge length, अब एज की लेंथ दी हुई 2 centimetre are placed side by side, the length of resulting cuboid is, length बतानी है तो देखो ये एक क्यूब हो गया, ये ऊपर वाली फेस है, ये 2 सेंटीमीटर की है और इसी के साथ में एज बाई एज रख दिया तो ये भी कितने की होगी 2 सेंटीमीटर, तो इसकी लेंथ यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी हो गई 2 प्लस टू इक्वल्स टू 4 सेंटीमीटर, तो आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। फिर है next question 97, what cross section do you get when you give a horizontal cut to a die. तो एक डाई अपने पास में है और डाई होती है क्यूबिकल, तो जब आप इसको हॉरिजॉन्टल कट दोगे यानी कि बीच में से इस तरीके से काटना है, तो देखो ये जो ऊपर वाली फेस है वही यहाँ पर नीचे की फेस मिलेगी, यानी कि वो भी क्या होगा एक क्यूब ही, क्यूब एक स्क्वायर फेस ही होगा, ठीक है, क्योंकि ऊपर भी स्क्वायर है तो इसके नीचे भी क्या आएगा पैरेलली एक स्क्वायर फेस आएगी, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका स्क्वायर, तो जो क्रॉस सेक्शन होगा वो भी एक स्क्वायर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से सत्य है, तो देखो ten to the power two multiply ten to the power eight, तो टोटल मिला के कितनी होती है एट और टू टेन होती है, और इक्वल टू कहता है टेन टू the power sixteen, तो ये गलत हो गया। टू टू the power to और थ्री टू the power three है, ये सिक्स टू the power five नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर अगर बेस अलग अलग है तो पावर सेम करने के लिए यहाँ पर पावर सेम होनी चाहिए थी, ठीक है, और दोनों मल्टीप्लाई नहीं होते हैं तो ये रूल गलत हो जाता है। फिर उसके बाद में कहता है two to the power three greater than three to the power two, तो टू पावर थ्री होता है एट, थ्री पावर टू होता है नाइन, तो यहाँ पर नाइन ग्रेटर होता है, तो ये ऑप्शन भी क्या हो जाता है गलत। लास्ट में कहता है टू पावर जीरो, तो किसी की भी पावर जीरो है तो वो वैल्यू होती है वन, और हंड्रेड की पावर जीरो भी क्या होती है वन, तो ये अपन इक्वल कह सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन 99, कहता है कि a motorcycle goes 120 kilometre in 3 litre, how much petrol will be required to go 600 kilometre. तो देखो 120 किलोमीटर के लिए चाहिए 3 लीटर, तो एक किलोमीटर के लिए कितना हो जाएगा तीन बटे एक सौ बीस, और पूछ रहा है 600 किलोमीटर के लिए, तो 600 किलोमीटर के लिए यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई कर दोगे 600 से, तो 0 से 0 चला गया और 12 से 60 चला जाएगा 5 बार, और 5 तिया 15, यानी कि अपने को कितना लीटर चाहिए 15 लीटर चाहिए, ठीक। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा 15 लीटर, ऑप्शन नंबर 3। फिर हो गया one hundred, one upon eight percent is, तो वन अपॉन एट को परसेंट में बताना है तो 100 से मल्टीप्लाई कर दो, और 100 में किसका डिवाइड दोगे 8 का, तो कितना चला जाएगा साढ़े बारह परसेंट, बारह से ही एक बटे दो, तो आठ से भाग जाएगा एक बार बारह, आठ एकम आठ, कितना बच गया दो, और ये जीरो, आठ दूनी सोलह, कितने बच गए चार, तो ये आ गए बारह से ही चार बटे आठ। अब चार और आठ को भी डिवाइड कर लोगे तो ये कितना हो जाएगा चार एकम चार, चार दूनी आठ, कितना हो गया साढ़े बारह परसेंट। तो ऑप्शन चला जाएगा option number 3। Thank you.